यहाँ पे हमें एक नया camera Ui देखने को मिला है, जिसे आप Leica Camera 6.1 कह सकते हो, xiaomi camera 6.1 कह सकते हो, या फिर आपका HyperOS 2.2 का camera कह सकते हो। लेकिन मेन पॉइंट ये है कि इस नए कैमरे में आपको बहुत सारे नए यूआई देखने को मिल जाते हैं। पूरा का पूरा लुक यहाँ पे चेंज कर दिया गया है। ये किस तरीके से आपके फ़ोन के अंदर काम करता है, क्या क्या चेंजिंग ला के देता है, वो सारी चीज़ें इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। बस ज़रूरत है आपको लास्ट तक वॉच करने की, और साथ साथ ये भी बता दूँगा इसे यूज कैसे करना है और अगर आपके डिवाइस में काम नहीं करता है तो इसे रिमूव कैसे करना है। ये एक ऑफिशियल camera है जो कि आने वाले टाइम में सभी को ऑफिशियली मिल जाएगा, बट अभी के टाइम पे इस वीडियो की हेल्प से आप इंस्टेंट यूज कर पाओगे। वीडियो अच्छा लगता है तो यार लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब और शेयर, ताकि ऐसे इंटरेस्टिंग update मैं आपको प्रोवाइड करता रहूँ। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे camera का वर्जन शो कर देता हूँ, उसके बाद बाकी फीचर्स हम देखेंगे। जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे जो 6.1 है इसे मैंने update कर रखा है क्योंकि यहाँ पे अनइंस्टॉल का भी ऑप्शन दिखाई देता है। अगर हम इसे सिंपली जो अनइंस्टॉल यहाँ से कर देते हैं तो आपके फ़ोन में जो डिफ़ॉल्ट camera था उसी का लुक आपको देखने को मिलेगा। जो फीचर्स थे वो सारे फीचर्स आपको रहेंगे। इस कैमरे से कुछ नया फीचर्स तो एक्टिवेट नहीं होने वाला। हाँ, नया यूआई, नए लुक वगैरह आपको देखने को मिलेंगे और मे बी किसी किसी डिवाइस के अंदर कैमरे का जो परफॉर्मेंस है, जो क्वालिटी है, इमेज क्वालिटी, वो भी थोड़ा सा इन्हेंस हो सकता है। तो ये चीज़ आप चेक जरूर कर लेना। तो ये हमारा ओल्ड डिवाइस जो कि स्टिल आप यहाँ पे यूज कर रहे हो, और ये हर एक डिवाइस के अंदर may be version different different हो सकता है, बट मेरे फ़ोन के अंदर ये 5.3 का समथिंग समथिंग वाला नंबर रन कर रहा है। आप अपना देख लेना कि आपका कौन सा सिस्टम डिफॉल्ट है। और यहाँ पे देख सकते हो कोई भी अनइंस्टॉल का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता। तो सिंपली जो डाउनलोड लिंक मैं आपको दूंगा उसे डाउनलोड करना है और आपको क्या करना है कि सेव कर लेना है इंटरनल स्टोरेज में। आप डायरेक्ट टेलीग्राम से जो इंस्टॉल करने की कोशिश करते हो तो मे बी एरर आ सकता है, इंस्टॉल ना हो, तो सेव कर लेना। उसके बाद सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना और update कर लेना। आपका जो सिस्टम डिफॉल्ट camera है वो अप टू डेट हो जाएगा इस 6.1 के साथ। अब यहाँ पे देखना कि यहाँ पे जो वर्जन है वो यहाँ पे हमारा जो update हो चुका है और यहाँ पे अनइंस्टॉल का बटन भी आ चुका है, यानी जिसमें काम नहीं करता आप सिंपली अनइंस्टॉल कर सकते हो। आपके फ़ोन पे कोई भी सिंगल परसेंट का भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा। अब जैसे आप इसे ऑन करोगे आपको फर्स्ट टाइम कुछ इस तरीके से लुक देखने को मिलेगा और क्या क्या चीज़ें यहाँ पे ऐड करी गई है वो यहाँ पे लिखा हुआ मिल जाता है, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे सही लगता है। अनदर इसे हम रिमूव करते हैं तो आप देखो कुछ इस तरीके से पॉपअप आता है कि सारे ऑप्शन जो पहले साइड में थे वो अब बॉटम पे कर दिया गया है। जो आपके डिवाइस में सिस्टम डिफॉल्ट मेन camera है, जैसे कि 50 मेगापिक्सल या 108 मेगापिक्सल या फिर जो कुछ भी है, उसका नाम यहाँ पे चेंज होकर बन जाएगा अल्ट्रा एचडी, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। मेरे फ़ोन में यहाँ पे जो 50 मेगापिक्सल है, लेकिन अब यहाँ पे जो शो कर रहा है वो है अल्ट्रा एचडी। और हाँ, ऐसा नहीं है कि काम नहीं करता, काम करता है, आपको बस यहाँ पे नाम का जगह पे अब अल्ट्रा शो करता है। जब आप नॉर्मल फोटो क्लिक करोगे तो आपका नॉर्मल रहेगा, लेकिन जब हाई पे जाओगे तो वहाँ पे अल्ट्रा एचडी का नाम देखने को मिलेगा। उसके बाद नाइट मोड है, यहाँ पे आपको स्लो मोशन देखने को मिल जाता है, जहाँ पे आप यहाँ पे इस तरीके से टैप करके अपने जो बाकी चीज़ों को बदल सकते हो। ये हमारी सेटिंग के आइकन देखने को मिल जाता है। साथ साथ यहाँ पे आपको मिलता है टाइम लैप्स वगैरह, जहाँ पे कुछ इस तरीके से फिल्टर्स वगैरह भी आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आप जो अपना बैक भी यूज कर सकते हो।
यहाँ पे और बाकी चीज़ें हैं जो चेंज करने के ऑप्शन आपको मिलते हैं। यहाँ पे जो कि आपका इमेज स्टेबलाइजेशन है उसका बटन दे दिया गया है, जिसकी वजह से आप इसे ऑन एंड ऑफ कर सकते हो अगर आपको इमेज स्टेबलाइजेशन नहीं चाहिए तो। ये हमारा लॉन्ग एक्सपोजर है जिसे आपको डाउनलोड करना पड़ेगा अगर फर्स्ट टाइम आप करते हो तो, जिससे आप जो लॉन्ग एक्सपोजर का बेनिफिट ले पाओगे। अनदर पैनोरमा में भी आपके डिवाइस में यहाँ पे कुछ और एक्स्ट्रा ऑप्शन देखने को मिल सकते हैं और जिसमें कम है उनमें कम देखने को मिलेगा। यानी ऑफिशियली जो आपको फीचर्स मिले हैं कैमरे के ना वो सारे रहेंगे, बस उसके लुक और थोड़े बहुत एक दो एक्स्ट्रा उनके अंदर की चीज़ें जो बदल दी जाएगी। तो देख सकते हो किस तरीके से यहाँ पे आपको लुक में बदलाव देखने को मिल रहा है। और ये है हमारा फिल्म शूट, जहाँ पे अंदर ही आपको देखने को मिल जाता है इस तरीके से म्यूजिक एल्बम वगैरह, जो भी म्यूजिक आपको रखना है उसके बाद है जो यहाँ पे शूट कर सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पे आपको डुअल फोटो का भी ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाता है, जो कि इसी के अंदर ऐड कर दिया गया है। अनदर एआई और एडिट के ऑप्शन आपको देखने को मिलते हैं, जो कि एडिट करने के बाद कुछ इस तरीके से आपके सामने टैब नजर आएगा, जो कि हमारा प्रो फोटो और इस तरीके से है। ऐसे टॉप पे आप टैप करते हो तो जो भी फीचर्स है वो आपके सामने आ जाता है, जैसे कि बरस्ट का, वाटर मार्क का, सेटिंग वगैरह का। और वाटर मार्क कुछ इस तरीके से चेंज हो गया, जिससे रिलेटेड मैंने कुछ टाइम पहले वीडियो दिया था कि नया वाटर मार्क का लुक आपको देखने को मिलने वाला है, तो वो लुक आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। जैसे कि आप इसे सेलेक्ट करते हो, फोटो क्लिक करते हो तो आपको यहाँ पे वाटर मार्क कुछ इस तरीके से देखने को मिल रहा है। अनदर मैं अगर फिर से बैक आऊँ, कैमरे को ओपन करूँ, वाटर मार्क पर जाऊँ और इस वाले ऑप्शन को अगर मैं पिक कर देता हूँ और यहाँ पे भाई I think long press करने के बाद इस तरीके से ओपन भी हो जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो प्रीव्यू आपको नजर आ रहा है कैसा रखना है कैसा नहीं रखना। यहाँ पे बाकी अदर चीज़ें भी आप यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हो, क्या चीज़ ऑफ रखना है क्या नहीं रखना। आप कस्टम भी यहाँ पे डाल सकते हो, बॉटम पे रखना है या फिर टॉप पे रखना है वो भी चीज़ आप यहाँ पे मैनेज है जो कर सकते हो। तो कुछ इस तरीके से आपको वाटरमार्क के नए लुक देखने को मिल जाते हैं, जो कि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा सही तरीके से काम करते हुए नज़र आते हैं। तो बस यहाँ पे ऑन करना है, सेट करना है और वाटरमार्क का बेनिफिट ले लेना है। वीडियो के अंदर आते हैं तो यहाँ पे टैप करेंगे तो आपको देखने को मिल जाता है रेशियो वगैरह और यहाँ पे स्टडी और सेटिंग। उसके बाद यहाँ पे जो पहले बॉटम पे आता था अब ये बॉटम पे नहीं आता, आपको टॉप पे ही देखने को मिलता है, जहाँ से आप चीज़ों को बदल सकते हो। अनदर यहाँ पर हम प्रो मोड पे आते हैं तो कैमरे का जो लुक है वो थोड़ा सा चेंज हो गया है। ऐसा लुक मैंने I think Realme में देखा था, वही दिखाई दे रहा है मुझे लगता है जहाँ तक। इसके बाद इस पर टैप करेंगे तो आपका है जो वीडियो मोड एक्टिवेट हो जाता है प्रो वाला। यहाँ पे फिर से जो इमेज स्टेबलाइजेशन आप ऑन एंड ऑफ कर सकते हो। इसके ऊपर टैप करोगे तो ये दिखाएगा कि भाई क्या चीज़ का ये इंडिकेटर है इस तरीके से, जो कि पहले नहीं था। साथ साथ टैप करते हैं यहाँ पे आपको फिर से वही रेशियो, ऑटो एक्सपोजर, सेटिंग्स वगैरह देखने को मिलेगा। और यहीं पे टैप करके आप अपना है जो फोर के सिक्सटी जो भी आपका डिवाइस सपोर्ट करता है वो आप यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हो। और बॉटम पे जो सारे सेटिंग मिलते हैं वो तो आपको यहाँ पे मिलते ही मिलते हैं। तो ये सारे लुक आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं इस न्यू यूआई के साथ। लेकिन इसके अलावा काफ़ी चेंज आपको देखने को मिलता है इसके सेटिंग के अंदर। जहाँ पे आप देख सकते हो पूरा का पूरा कैटेगरी बना दिया गया है, फोटो का पूरा अलग टैब है, वीडियो का पूरा अलग टैब है और जनरल का पूरा अलग टैब है। और ग्रिड लाइन के अंदर का जो यूआई है वो चेंज हो चुका है, जहाँ पे सेंटर मार्क और यहाँ पे बाकी चीज़ें ऑन कर सकते हो, कैसा लुक रखना है वो भी चीज़ आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। अनदर यहाँ पे डिस्प्ले पैरामीटर वगैरह है, जहाँ पे फोकस पिकिंग और बाकी अदर चीज़ें आप ऑन कर सकते हो।
जो कि काफ़ी सही है। बाकी ये जो पहले हमें फीचर्स मिलता था वही है, जहाँ पे जो सेटिंग आप अप्लाई करोगे वो परमानेंट आपका अप्लाई रहता है। यहाँ पे आप लेआउट को चेंज कर सकते हो। यहाँ पे आपको जो camera मोड्स देखने को मिल जाता है, जो कि बॉटम वाला चाहिए या फिर साइड वाला चाहिए, तो ये चीज़ यहाँ पे बदल सकते हो, जो कि इससे update करने के बाद ऑटो है जो आपका जो बॉटम वाला अप्लाई हो जाता है। अनदर यहाँ पे कलर का ऑप्शन है, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, टेक्स्ट वगैरह कलर को चेंज करने का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है। साउंड का यहाँ पे दो तीन ऑप्शंस मिल जाता है। यहाँ पे टाइमिंग का ऑप्शन आपको मिल जाता है। सूट ऑफ स्क्रीन वाला ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। और बाकी यहाँ पे लोकेशंस वगैरह है और यहाँ पे अदर सेटिंग वगैरह है जो अंदर घुसा दिया गया है। और यहाँ पे चेक camera update का भी एक नया ऑप्शन ऐड किया गया है, जो कि ये पहले हमें देखने को नहीं मिलता था। यानी कोई भी update आता है तो आप डायरेक्ट है तो बिना ओएस update किए हुए यहीं से update कर पाओगे चेक करके। तो काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। यहाँ पे मोशन ट्रैकिंग का भी ऑप्शन मिल जाता है। एच डी आर टेन अगर आपका डिवाइस सपोर्ट करता है तो आपको मिलेगा। फोटो के अंदर इन करते हैं तो वही वाटरमार्क का फीचर्स मिल जाता है, जो कि मैंने अभी आपको जो दिखाया है। और साथ साथ ए आई का भी आपको ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है और बाकी इमेज क्वालिटी वगैरह के ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलते हैं। तो ये सारी चीज़ आप यहाँ पे ऑन कर सकते हो। आप देख सकते हो यहाँ पे कैमरे के ऊपर ग्रेड का ऑप्शन है जो यहाँ पे आ चुका है, जो कि देखने में काफ़ी सही लगता है। और ये जो आपको प्लस प्लस दिखाई दे रहा है ना, एक मोशन है जो कि जैसे ही मैच करते हैं ना तो आपको हैप्टिक फील होता है। तो हैप्टिक भी यहाँ पे ऐड किया गया है। जब बिल्कुल एक्यूरेट रहेगा, स्टेबल रहेगा camera, तो यहाँ पे हैप्टिक फील होगा जब ये मैच कर जाता है तो। तो ये बहुत अच्छा चेंज है जो कि मुझे पसंद आया और I hope कि आपको भी पसंद आएगा। बस आपको क्या करना है, सिंपली है जो डाउनलोड करना है और इंस्टॉल करना है अपने फ़ोन के अंदर और कमेंट करना है कि आपके मॉडल पे ये काम किया या नहीं। ऐसे बहुत सारे मॉडल पे काम कर रहे हैं और मैं भी कुछ मॉडल पे काम नहीं भी कर रहा होगा, तो मैंने आपको बता दिया है काम नहीं करा तो सिंपली लॉन्ग प्रेस करके इसके अबाउट में जा सकते हो और अनइंस्टॉल कर सकते हो। लेकिन काम करता है तो बहुत अच्छी बात है और नहीं करता तो वेट करो, मे भी आपके फ़ोन के कुछ और update आएंगे, उसके बाद एक camera काम करने लग जाएगा। और काफ़ी पुराना मॉडल है और काफ़ी पुराना एंड्रॉयड वर्जन है तो मैं भी उस पर काम नहीं करा है तो इन फ्यूचर भी नहीं करेगा। तो आप मुझे बताना ये update कैसा लगा। डाउनलोड लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। अच्छा लगा है, वर्किंग है तो अपना डिटेल शेयर कर देना, नहीं वर्किंग है तो भी डिटेल शेयर करना ताकि बाकी अदर यूज़ को पता चले। और चैनल पर नए तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब और शेयर करके जाना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।